हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Lokwani पाठशाला में और Current Affairs की अगली क्लास में। तो चलिए आज की क्लास में मैं आपको 21 मई से लेकर और 23 मई 2023 तक की टॉप 10 Exam वाली Current Affairs के बारे में बताऊंगा। इससे पहले मैं आपको 1 मई से लेकर और 20 मई 2023 तक की Current Affairs ki class provide करा चुका हूं। I hope कि आपने सभी क्लासेस को अच्छे से देखा होगा। क्लासेस को अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो लिंक मैंने आज की क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां जाकर आप सभी क्लासेस को अच्छे से ज़रूर देखें। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। क्लास अगर आपको अच्छी लगे तो क्लास को आप शेयर ज़रूर करें और चैनल को भी Subscribe करना ना भूलें। चलिए पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। लिखा हुआ है, प्रधानमंत्री मोदी जी ने हाल ही में किस स्थान पर महात्मा गांधी की एक मूर्ति का अनावरण किया है? तो भाई हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी जापान गए हुए हैं जी सेवन शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए। तो जापान के हिरोशिमा शहर में मोदी जी ने महात्मा गांधी की एक मूर्ति का अनावरण किया है। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने अंग्रेजों के समय से खाली पड़ी 2 लाख एकड़ जमीन किसानों को सौंप दी है? तो इस राज्य का नाम है आंध्र प्रदेश। थोड़ा सा मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, आंध्र प्रदेश के 3 जिले नेल्लोर, प्रकाशम और कड़पा में कुल मिलाकर लगभग 2 लाख एकड़ जमीन अंग्रेजों के समय से खाली पड़ी थी। तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन रेड्डी ने इस जमीन को किसानों को सौंप दिया है। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय, तो भाई संग्रहालय को आप म्यूजियम भी कहते हैं, तो अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय एक्सपो 2023 का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो भाई ये उद्घाटन किया गया है दिल्ली के प्रगति मैदान में। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। हाल ही में किस खिलाड़ी को अर्जुन अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है? तो इस खिलाड़ी का नाम है अंजुम मोदगिल। थोड़ा सा मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, अंजुम मोदगिल एक अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाज हैं। इनके लिए वर्ष 2019 में ही अर्जुन अवार्ड की घोषणा हो गई थी, लेकिन देश से बाहर होने के कारण, खेलों में व्यस्त होने के कारण ये उस समय अर्जुन अवार्ड नहीं ले पाई थी। तो अब वर्ष 2023 में उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। हाल ही में किस मैसेजिंग ऐप ने यूजर्स के लिए नया सिक्योरिटी फीचर लॉन्च किया है? तो इस ऐप का नाम है व्हाट्सएप। व्हाट्सएप ने एक नया सिक्योरिटी फीचर लॉन्च किया है। इसके द्वारा जो भी आप व्हाट्सएप पर बातचीत करते हैं, जो भी आप चैटिंग करते हैं, उसको आप लॉक कर सकते हैं ताकि दूसरा व्यक्ति उसको ना देख पाए।
अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, तीर्थयात्रियों को मुफ्त हवाई सेवा यात्रा प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो इस राज्य का नाम है मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, किस देश ने रिकॉर्ड बनाकर तेरहवीं बार सुदीरमन कप का खिताब जीता है? तो भाई पहले मैं आपको बता देता हूं कि सुदीरमन कप का जो संबंध होता है वो बैडमिंटन खेल से होता है। तो अभी हाल ही में चीन ने दक्षिण कोरिया को तीन जीरो से हराकर ये खिताब जीता है। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, इटालियन ओपन। तो भाई इटालियन ओपन का संबंध होता है टेनिस खेल से। तो इटालियन ओपन 2023 का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? तो इस खिलाड़ी का नाम है डेनिल मेदवेदेव, जो रूस देश के खिलाड़ी हैं और इन्होंने होलगर रूने को हराकर ये खिताब जीता है। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, हाल ही में किस मेट्रो ने इतिहास रचते हुए भारत में पहली बार अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का सफल संचालन किया है? तो इसका नाम है कलकत्ता मेट्रो। कलकत्ता मेट्रो ने हुगली नदी के नीचे, भाई हुगली नदी कलकत्ता में स्थित है, तो हुगली नदी के नीचे सुरंग बनाई है और वहाँ पर मेट्रो स्टेशन बनाया है। तो वहाँ पर मेट्रो ट्रेन चलेगी जो पानी के नीचे चलेगी और ये ट्रेन कलकत्ता से लेकर और हावड़ा तक यात्रियों को लेकर जाएगी। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, हाल ही में किस मेट्रो ने क्यूआर कोड आधारित पेपर टिकट की शुरुआत की है? तो इस मेट्रो का नाम है दिल्ली मेट्रो। भाई नॉर्मली आपने देखा होगा कि जब आप मेट्रो में ट्रैवल करते हैं तो आपके पास एक प्लास्टिक का टोकन होता है, उसी को टिकट माना जाता है। लेकिन अब दिल्ली मेट्रो ने क्या किया है, तो भाई दिल्ली मेट्रो ने क्यूआर कोड आधारित पेपर टिकट की शुरुआत की है। तो अब प्लास्टिक टोकन की जगह पर आपको क्यूआर कोड आधारित पेपर टिकट दिए जाएंगे। तो इनकी कुछ कंडीशन भी हैं, वो कंडीशन भी मैं आपको बता देता हूँ। तो चलिए थोड़ा सा मैं इस टिकट के बारे में आपको जानकारी दे देता हूं, ताकि अगर आप कभी दिल्ली मेट्रो के अंदर सफ़र करें तो आपको वहां पर किसी तरह की परेशानी ना हो। पहला पॉइंट क्या है, जिस मेट्रो स्टेशन से राइडर यानी जो भी सवारी है, जिस मेट्रो स्टेशन से राइडर को क्यूआर आधारित पेपर टिकट मिलता है उसी स्टेशन पर एंट्री के लिए इस टिकट का उपयोग किया जा सकता है। भाई अब तक क्या था, आपके पास प्लास्टिक का टोकन होता था तो आप उससे किसी भी स्टेशन से एंट्री कर लेते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। जहां से आपको ये क्यूआर आधारित पेपर टिकट मिलेगा आप उसी स्टेशन से एंट्री कर पाएंगे। अगला पॉइंट क्या है, क्यूआर बेस्ड टिकट जारी होने के बाद 60 मिनट तक स्टेशन में एंट्री करना जरूरी है। यानी यात्रियों के पास क्यूआर आधारित पेपर टिकट का उपयोग करने के लिए 60 मिनट का समय होता है। यदि यात्री 60 मिनट के भीतर स्टेशन में एंट्री करने में सफल नहीं रहते हैं तो फिर पेपर टिकट अमान्य हो जाएगा और वे स्टेशन में प्रवेश नहीं कर पाएंगे या इस टिकट का रिफंड भी प्राप्त नहीं कर पाएंगे। अगला पॉइंट पढ़ते हैं, स्टेशन में प्रवेश निकास के लिए फ़ोन पर पेपर टिकट की तस्वीर का उपयोग नहीं कर सकते हैं। भैया आपने नॉर्मली देखा होगा कि हम क्या कर लेते हैं, फ़ोन में फ़ोटो खींच लेते हैं। तो अगर आपने फ़ोन के अंदर टिकट की फ़ोटो खींच रखी है तो उसको वैलिड नहीं माना जाएगा। यदि ऐसी कोई प्रति का उपयोग करते हुए आप पाए जाते हैं तो राइडर को बिना वैध टिकट के माना जाएगा और दंडित किया जाएगा। अगला पॉइंट पढ़ते हैं, अगर कोई यात्री अपने गंतव्य स्टेशन से पहले बाहर निकलता है, भाई मान के चलिए कि आपको दिल्ली से जनकपुरी जाना है लेकिन आप उससे पहले ही निकलना चाहते हैं मेट्रो से बाहर, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मुफ्त निकास टिकट आपको एक लेना पड़ेगा, क्योंकि क्यूआर आधारित पेपर टिकट गेट पर काम नहीं करेगा। क्योंकि भाई अगर आपको जनकपुरी जाना है तो वो जो टिकट आपको मिला है वो आपको जनकपुरी स्टेशन से ही बाहर निकालेगा। अगर उससे पहले आप किसी स्टेशन से बाहर निकलना चाहते हैं तो आपको मुफ्त निकास टिकट भी लेना पड़ेगा। इसी तरह यदि कोई अपने अंतिम स्टेशन से आगे की यात्रा करता है तो उसे अतिरिक्त किराया देना होगा और निकासी टिकट भी लेना होगा। इसके बाद ही स्टेशन से बाहर निकल पाएंगे। भाई हम ऐसा भी कर लेते हैं कि मान के चलिए जनकपुरी उतरना था लेकिन हम उससे अगले स्टेशन पर उतर जाते थे उस प्लास्टिक टोकन की हेल्प से, लेकिन अब ऐसा भी नहीं होगा। अगर आप अगर आपने जहाँ तक की यात्रा कर ली है, आप उससे आगे भी ट्रैवल कर रहे हैं, तो आप स्टेशन से बाहर नहीं निकल पाएंगे। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए पहले आपको अतिरिक्त किराया देना पड़ेगा, तभी आप स्टेशन से बाहर निकल पाएंगे। तो ये कुछ बेसिक जानकारी हैं जो आप लोगों को पता होनी चाहिए जब भी आप दिल्ली मेट्रो में सफ़र करेंगे। तो हमारी ये टॉप टेन Current Affairs अभी यहाँ पर कंप्लीट हुई हैं। अब मैं आपको फास्ट ट्रैक Revision की तरफ लेकर चलता हूँ और देखते हैं कि पिछले Current Affairs के कितने क्वेश्चन आप लोगों को याद हैं। चलिए फास्ट ट्रैक Revision की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में आसियान शिखर सम्मेलन 2023 किस देश में शुरू हुआ है? तो इस देश का नाम है इंडोनेशिया। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, हाल ही में किस राज्य में हिंसा भड़कने के बाद केंद्र सरकार ने अनुच्छेद 355 लगाया? तो भाई इस राज्य का नाम है मणिपुर। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है अजीत कुमार मोहंती। ये सब मैं आपको पिछली क्लास के अंदर बता चुका हूं। I hope कि मेरे साथ साथ आप भी इन सवालों के सही जवाब दे रहे होंगे। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, हाल ही में भारत ऑपरेशन करुणा द्वारा किस देश की मदद कर रहा है? तो ये मैंने आपको पिछली Current Affairs में बताया था कि वर्ष 2023 में जो पहला चक्रवाती तूफान आया है मोचा, उससे म्यांमार देश प्रभावित हुआ है। तो म्यांमार देश की हेल्प के लिए भारत ने ऑपरेशन करुणा चलाया है, जिसके द्वारा भारत म्यांमार देश की सहायता कर रहा है।
अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, आरबीआई ने 2000 रुपये के नोट बैंक में जमा कराने के लिए अंतिम तिथि क्या निर्धारित की है? तो पिछली क्लास के अंदर मैंने आपको बताया था कि आरबीआई ने एक डिक्लेरेशन, एक घोषणा की है जिसके द्वारा आप 2000 रुपये के नोट को 30 सितंबर 2023 तक या तो अपने बैंक खाते में जमा करा सकते हैं या फिर आप बैंक में जमा कराकर 2000 के बदले दूसरे नोट जैसे 500 के नोट, 200 के नोट, जिसको आप चेंज कराना कहते हैं, तो आप तो आप अपने 2000 रुपये के नोट को चेंज करा सकते हैं। तो चलिए आज की हमारी ये टॉप 10 Current Affairs खत्म होती है। क्लास अगर आपको अच्छी लगी है तो क्लास को आप शेयर जरूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। चैनल का नाम है Lokwani पाठशाला, खुद भी सब्सक्राइब करिए, अपने साथ पढ़ने वाले दोस्तों से भी सब्सक्राइब कराइए ताकि आप सभी को नई नई Current Affairs की जानकारी हो और हर आगे आने वाली क्लास से आप लोग अपडेट रहें। तो अगली क्लास में कुछ और नई Current Affairs के साथ वापस आप लोगों से मुलाकात होगी। Thank you.